कोटा शहर में इन दिनों कोरोना संक्रमितों की संख्या में लगातार जाफर होता जा रहा है दोनों नगर निगम इलाकों में संक्रमित मरीज लगातार सामने आ रही हैं हाला कि बीते साल निगम ने स्टैनिटाइजेशन की विवस्ता करवाई थी इस बार निगम सुस्त नजर आ रहा है SDRN ने दिखाया था कि निगम के यराज में सैनिटाइस मशीने कबार में तबदील हो गई है उसके बाद निगम के स्वास्तादिकारी नहीं चेते वहे इस मामले में कोटा दक्षन डिप्टी मेर पवन मीना का कहना है कि निगम में हाइपो क्लोराइड की कमी नहीं है अलग सेक्टर हमने बाड़ के रखा हुआ है और हर सेक्टर में हमने दो मशीन जो हैंड मशीन था मानो दराद चलित जो रहती है वह हमने उसकी विवस्ता खरवा दी है और हमार पास परियाप हाइप टोरेट की विवस्ता भी है अगर जहाँ जहां से भी अगर कोई शिकायत ना ले इस गड़ी को आप खलका ना समझें क्योंकि आपने और हमने जो पिछला एक साल है वो बहुत बुरा देखा है किस तरीके से हमारी जेग पर जो है मार पड़ी थी लॉकडाउन के समय पे हमने और हमारे परिवार ने और पूरे शेहरवासियों ने बहुत समझ्याओं क कि इस स्थित्य को आप हलका ना ले जो सरकार की गाइडलाइन से उनको आप पूरी तरीके से फॉलो करें